नमस्कार मैं रवीश कुमार बिहार में नई सरकार बन गई है जय श्री राम का नारा लगाने वालों ने जिन्हें पल्टू राम कहा आज उन्हें सत्ता के लिए अपना राम बना लिया 22 जन्वरी तक हर तरफ गाने बज रहे थे राम आये हैं 23 जन्वरी से दूसरा गाना बजने लगा पल्टू राम आये हैं भारत की राजनीती में राम पहले भी आ चुके हैं आया राम गया राम बनकर मगर इन दिनों पल्टू राम बनकर विचरन कर रहे हैं लोग आहत हैं कि नितिश कुमार पलट गए गोदी मीडिया को भी स्वागत करना पड़ रहा है पूरे दमखन से राम आए हैं राम आए हैं का स्वागत करने में लगा था अब पलटू राम के लिए बचाव करना होगा दरसल गोदी मीडिया नितिश कुमार के बहाने एक और पलटूराम कहने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा उनसे पूछ नहीं पा रहा कि आपकी क्या मजबूरी है कि आप पलट पलट कर नितीश के पास चले जाते हैं नितीश कुमार ने आज इस्तिफा दे दिया बीजेपी ने आज नितीश कुमार को गले लगा लिया इस पूरे खेल में पल्टू राम केवल नितीश कुमार कहे जा रहे हैं मगर ठीक से देखिए तो दो दो पल्टू राम नजर आएंगे महरास्ट्रा, करनाटका, मध्यप्रदेश में सरकार पलट देने वाले राजिस्थान में सरकार तोड़ने की कोशिश करने वाले को तो किसी ने पल्टू राम नहीं कहा, वे तो कांग्रिस से निकल कर बीजेपी में आए मुख्यमंत्री बन गए, जोती रादित्य सिंधिया को किसी ने पल्टू राम नहीं कहा जिन्होंने अपनी ही पार्टी तोर दी और मोधी कैबिनेट में मंत्री हो गए एकनात शिंदे को किसी ने पल्टू राम नहीं कहा, जिन्होंने अपनी पार्टी तोर दी, उसके नेता को ही बाहर कर दिया, खुद मुख्यमंत्री बन गए देविंद्र फणन्विस को किसी ने पल्टूराम नहीं कहा जो मुख्यमंत्री थे मगर सत्ता के लिए शिवसेना से पलट कर आए एकनाथ शिंदे सरकार में डिप्टी हो गए बिहार में आरजेडी से निकल कर बीजेपी में आए समराथ चौधरी को किसी ने पल्टूराम नहीं कहा बीजेपी ने उन्हें अध्यक्ष बनाया और अब उपमुख्यमंत्री बनेंगे आज की बीजेपी को उठा कर देखिए दूसरे दलों खासकर कॉंग्रेस से पल्टी मार कर कितने ही नेता आए हुए मिलेंगे बीजेपी में इनकी तरक्की देखकर बीजेपी के ओरिजिनल कारिकरता और नेता रोज अपने अर्मानों को लेकर पल्टा पल्टी करते होंगे मगर पलट कर कही नहीं जा पाते हैं उन्हें पता है कि जिस एडी के डर से कॉंग्रेस और दूसरे दल के लोग पल्टी मार कर बीजेपी में आ जाते हैं अगर बीजेपी से पल्टी मारी तो एडी का भूत उन्हें धर लेगा मगर इतने सारे पल्टूओं को पल्टा कर अपनी पार्टी में लाने वाले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को किसी ने पल्टू राम क्यों नहीं कहा अगर जिनके दल में और गठ बंधन में पल्टू की इतनी तादाद हो जिनके पास पल्टू की कमी नहीं हो वे एक और पल्टू राम को गले लगाने क्यों दोड पड़े किसी ने क्यों नहीं पूछा नितिश कुमार अगर पल्टू राम है तो नरेंद्र मोदी की क्या मजबूरी थी कि राम के आने के 24 घंटे के भीतर पल्टू राम से हाथ मिलाने चले गए आयोध्या में तो नरेंद्र मोदी ऐलान कर रहे थे कि कोई काल चक्र घूमा है यही काल चक्र घूमा है कि राम आय है के गانा बंद कर पल्टू राम आय है बजने लगा है जिस इंडिया गठबंदन को प्रधान मंतरी मोदी नहीं घमंडिया कहा उसके गठबंदन को बनाने वाले नितिश कुमार को अपने गठबंदन में ले आए तो ऐसा नहीं है कि इस खेल में एक ही पल्टू राम है, कई पल्टू राम है, आप कह सकते हैं कि दो बड़े पल्टू राम भी हैं आखिर क्या बात है कि सरकारे तोड़ लेने वाले प्रधानमंत्री मोदी और अमिशा नितीश के सामने नतमस्तक हो जाते हैं क्या ये दोनों नितीश को देखते ही अपनी विचारधारा भूल जाते हैं, तेजस्वी से लड़ने के लिए एडी और नितीश से नहीं लड़ पाये तो उनके साथ गठबंधन भारत की राजनिती में पल्टूराम का मुहावरा नितीश के लिए कुछ जादा इस्तमाल किया जा रहा है दरसल ठीक से देखिए तो नितीश अपनी जगपर स्थिर हैं, वे कहीं नहीं पलट रहे, उनकी कुरसी फिक्स है उस कुरसी से इस्तिफा देते हैं, कुछ घंटे के भीतर शपत लेकर फिर उसी कुरसी पर बैठ जाते हैं पलट रहे हैं वो लोग जो उनके साथ कुरसी की मलाई खाने के लिए दोड़े चले गए नितीश कुमार अगर सिधान्त विहीन हैं, तो उन्हें पानी पीपी कर कोशने वाली बीजेपी क्या है बीजेपी ने कम पलटूराम नहीं कहा, नितीश को मानसिक रूप से बिमार तक कहा गया मगर सवाल बीजेपी से नहीं हो रहा केवल नितीश कुमार से हो रहा है जो बीजेपी दंब भरती है कि उसकी राजनीती विचारधारा और रास्टरवाद पर आधारी थे वह भी जातीवाद की गोटियां सबसे पहले फिट करती है बीजेपी ने सीधे चुनाओ में जाकर जनादेश हासिल करने का साहस नहीं दिखाया बलकि राजिपाल को समर्थन पत्र देने चली गई पल्टी बीजेपी ने भी मारी है मगर बीजेपी को किसी ने पल्टू राम नहीं कहा उसके नेता जब नितीश कैबिनेट में जाएंगे तो क्या वहां केवल नितीश कुमार पल्टू राम कहलाएंगे कोई नहीं जानता कि नितीश कुमार पल्टे हैं या उनकी सरकार पलट दी गई है भीतर का किस्सा मालूम नहीं बाहर कहानिया तेराई जा रही है अगर दूसरे राज्यों में E.D. से लेकर तमाम एजंसियों की भूमिका हो सकती है तो बिहार में क्यों नहीं हो सकती और सवाल है कि आज तक बिहार में E.D. से लेकर आईटी ने जनतादल यूनाइटेड के निताओं और खासकर नितीश कुमार के सचवाले में छापे क्यों नहीं मारे ब्रस्टा चार के खिलाब जितनी कारवाई होती है वो लालू परिवार के ही खिलाब क्यों होती है नितीश ने अपनी पार्टी की राय सुन ली फैसला कर लिया लेकिन B.J.P. ने क्या किया नितीश कहते थे कि मिट्टी में मिल जाएंगे मर जाएंगे मगर B.J.P. में नहीं जाएंगे बीजेपी भी कहती थी NDA के दर्वाजे उनके लिए हमेशा के लिए बंद हो चुके हैं फिर दोनों का मिलन क्यों हुआ कैसे हुआ नितिश ने मीडिया से बात की मगर बीजेपी का नाम नहीं लिया पुरानी पार्टियां कहा नाम तो RJD का भी नहीं लिया इधर और उधर के सहारे अपनी बात बताते रहें आज हमने मुक्यमंत्री से इस्तिफा दे दिया और जो सरकार थी उसको भी समाप्त करने का हमने आज गवर्नर साहब को दे दिया अरे इसलिए नौबात हुई है कि ठीक नहीं चल रहा था तो इसलिए थोड़ी परिशन आप लोग तो हमसे बहुत पूछ रहे थे हम बीच में बंद कर दिये थे कुछ बोलना तो हम देख रहे थे तो वही सब लोगों की राय अपने पार्टी के लोगों की राय चारों तरफ से राय आ रही थी तो हमने सब लोगों की बात को सुन लिया तो इसलिए आज हमने इस्तिफा दे दिया अभी जबी सरकार थी वो समाप्त कर दिया गया अभी हम जो पहले गठ बंधन को छोड़के नए गठ बंधन बनाये थे जो निया गठ बंधन डेड़ महिना से बनाये थे जड़ साल से तो यहां पर भी जो स्थिति इधर आ करके ठीक नहीं लगी है आज इस तरह से लोगों का दावा हो रहा था जो इतना मिहनत किया जाता था कि वहीं लोगे असक्राम कर रहे हैं तो इसलिए आज इन लोगों ने दे दिया अलग हो गए अब आज अन्य पार्टियां एक साथ हो करके जो पहले थी वो अगर आज ही अगर तै करेगी तो आज उसके वारे में फैसला होगा तो आप जानीगा भी वेट करेंगे तो आज ही शपक कर दिया कि हमको लगा हम बीच में तो कुछ नहीं बोल रहा है थे आप याद करिये ना कि बीच में बहुत कुछ पहना चा रहे थे हम कुछ नहीं बोल रहे थे चारो त्रफ की बात थी कित्रा काम हम कर रहे थे अब उधर भी लोग हम एलायंस करवाए क्या क्या करवाने में लगे आप कोई कुछ काम ही नहीं कर रहे थे तो उससब को लेकर क के तकलीफ और यहां पर भी लोगों को तकलीफ तो यह हो गया तो हमने बोलना छोड़ दिया था है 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 जो कुछ होगा तभी आप लोग रहिएगा ताकि लोग आ जाएंगे और उसमें क्या लोग कहते हैं तो सब का बात सुन लिजेगा अब तर जो कुछ होगा तो भी जान लिजेगा नितीश के बयान में कोई कारण नहीं बस उन्हें कुछ कह दिया गया और बिहार में सत्ता परिवर्तन हो गया ऐसा लगता है कि इसके पीछे किनिया द्रिश्य ताकतवर शक्तियों का हाथ रहा होगा जो सत्ता छीन कर अपने पाले में ले आई हैं दरसल नितीश ने डेड़ साल पहले भी इसी तरह की बात की थी कि पार्टी के लोग कह रहे थे सबसे लाराय ले रहे थे सब कोई कह रहा है कि बीजेपी के वीडियो है उस दिन इस्तिफा देने के बाद नितीश कुमार सीधे राबडी देवी के घर गए पीछे राज़त का बैनर आप देख सकते हैं वहां उन्होंने भाषण दिया कहा कि 2017 में गठबंदन तोड़ने के लिए अपसोस हो रहा है वहां से फिर सभी विधायकों को ल यह कह रहे हैं इनको खुद भी नहीं पता हाला कि हम कोई व्यक्तिगा टिपनी नहीं करना चाहते हैं और हम इतना अपने लोगों को आश्वस करते हैं कि ना हम में गुस्ता है ना हम में नाराज़गी है हम बरे सयम रूप से हम लोगों ने गड़बंदन धर्म का जो है पा अभी खेल बाकी है और मैं जो कहता हूं वो करता हूं और आप लिख के ले लिजे जनता दल यूनाइटेड जो पार्टी है दो हजार चौबिस में ही खत्म हो जाएगी यह निश्चित रूप से लिख लीजिए और अभी तो खेल शुरू हुआ है खेल बाकी है अभी इन ल अभी और हम तो भाच्पा के लोगों को भी धन्यवाद देते हैं शुब कामनाए देते हैं चलो जनता दल उनाइटेड को अपने साथ लिया सरकार हम लोगों ने बड़े उमीदों के साथ बनाया था और कि सुद्देश के साथ बनाया था वो नितिश कुमार जी ने आपको उसमय बताने का भी काम किया यह गये हैं इन्होंने इसकी हत्या की है तो जनता इसका जवाब देगी इन बातों का अब कोई मतलब नहीं है बिहार की मौझूदा राजनिती को आप किसी भी कोने से नहीं समझ सकते हैं इंडिया गठबंदन को लेकर नितिश कुमार की नराज बीजेपी कभी नाराज नहीं हुई नितिश को जाना था और बीजेपी को साथ आना था इंडिया गठबंदन मोदी से लड़ने के लिए बना था गठबंदन के भीतर कॉंग्रेस से सम्मान पाने के लिए नहीं सबको अपनी अपनी जमीन पर लड़ना था मगर नितिश ने इसा सोशे आ रहा है कि यह हमारे हाथ से चले जाएगा तो इसलिए हम और आप मिलके लड़ना है लड़िंगे मैं फिर भी कोशिस करता हूँ उनको अपने साथ रखने का अगर वो रहना चाहते हैं तो ठीक है अगर हम कितना कहे तो भी अगर वो जाना चाहते हैं तो वो जाए इसलिए यह पहले से मालूम था लेकिन हमने इंडिया आलाइंस को इंट्रैक्ट रखने के लिए हम हो के कोई बात का अगर गलत करेंगे तो वो रॉंग मेसेज आए ना इसलिए हमने कल लोग पूछे मुझे परसू पूछे तो मैं यही कहा कि देखेंगे अभी हम तो उसका डिवलप्मेंट हमको मालूम नहीं उसके बाद हम के देखेंगे हमने यह कहा था लेकिन यह सूचना तो हमको बिहार के डेप्टी चीफ निश्टर और ललू परसाद दोनूने दिये थे और आज वो सच हुआ ऐसे देश में तो बहुत से लोग है आयाराम गया दरसल 2024 के लिए राजनिती जनता के मैदान में नहीं तै होगी बंद कमरे में तै होगी बंद कमरे में किसी की गर्दन पकड़ी जा रही है तो किसी का गला दबाया जा रहा है बिहार में असल में क्या हुआ इसकी सटीक सुचना किसके पास है जिसके पास है क्या वो कह पाए मगर जो दिख रहा है वो उसी पैटर्ण का हिस्सा है जो 10 साल में मंदिर का रूप ले चुका है गटबंदन में दिक्कतें तो शुरू से थी मगर इनके साथ आने से बीजेपी परिशान हो गई थी उसने इंडिया को घमंडिया कहना शुरू कर दिया इंडिया नाम से ही नितीश कुमार को पता नहीं था कि विपक्ष के हर दल की अपनी समस्या है क्या इस गटबंदन में केवल कॉंग्रेस एहंकारी थी बाकी दल विनम्रता के पुजारी बनकर गटबंदन में बैठे थे नितीश कुमार ने तो मुंबई की बैठक के बाद मीडिया को आजादी दिला रहे थे तो आप सब प्रेश वाले आजाद होईएगा और जो आपको उचित लहेगा वही लिखिएगा और वही बूलिएगा यह बहुत जरूरी है अगर प्रेश के लोग कुछ लिखते हैं कहीं क्या काम हो रहा है क्या ठीक नहीं हो रहा है वो जब लिखते हैं तो उसका असर जंता अब कितना पड़ता है और आजकल देख रहे हैं कोई काम नहीं कर रहे हैं अखाली उनका बड़ाई हो रहा है। कई लोगों ने पुराने बयानों को लेकर आज से कल में 500 बार दोहरा दिया सोशल मीडिया पर। अगस 2022 में भी उन बयानों को दोहराया गया था। 2023 को सुशिल मोदी का एक बयान है या उनहीं की तरफ से जारी प्रेस रिलीज की तस्वीर है। सुशिल कुमार मोदी की तरफ से जारी बयान में लिखा है कि उद्गोशिका से नितीश कुमार के वहवार ने फिर जाहिर की उनकी यौन कुंठा। विग्यप्ती में आगे सुशिल मोदी ने कारण लिखा है कि सदन में माफी मागने के बाद भी वानी आचरन पर सीम का नियंतरन नहीं है। यदि उने नेता नहीं बदला तो लजजित करने वाली बड़ी घटना संभव है। के अंदर जिस सभा में माता बहने भी मुझूद थी कोई कलपना नहीं कर सकता है ऐसी भाशा में बद्दी बाते की कोई शर्म नहीं है उनको। इस स्थर के आरोप नितीश पर सुशिल मोदी लगा रहे थे बीजे पी के नेता लगा रहे थे। क्या उन लोगों ने इसके बारे में नितीश कुमार को नहीं बताया होगा कि जो लोग यह बता रहे थे कि राज़त के खेमे में क्या क्या हो रहा है। नितीश कुमार पर यौन कुंठा का आरोप लगाने वाले सुशिल मोदी उन्हें मुख्यमंत्री के रूप में अब स्विकार करेंगे। ऐसा नहीं है कि वे आदर्शों और विचारधारा पर चलते हुए इस्तीफा देने जा रहे हैं। वो ये काम नहीं कर पाएंगे। तो पल्टु राम को आप बिहार की राजनिती में ठीक से पहचानियें। नितीश कुमार जिस बीजेपी को किनारे लगाने चले गए थे वही बीजेपी पलटकर उनके कंधे पर सवार हो गई है। विहार की जंजन में प्रेम मुहबत होगी सभी मिल्लत के साथ रहेंगे और जै स्री राम का नरा लगाई है स्री सेता राम स्री सेता राम अब ये तो हमारे अब एंडिये की बैठा कोने जा रहा है उसमें ताय होंगे। अब देखिए एक साथ हम लोग जो है नए अध्याई बिहार का विकास की अध्याई लिखने जा रहे हैं। जास्ती अध्यादी और यहां पर हमारे दो चुमाः प्रवारी के कौट कर्दुक्त है। अध्याद्य में पिलोग ताहुझगरी और विपक्यकास भी जिए नेत्रीत में बिहार में गार्टी रंतापाटी का वाहाँ थर्च भी रटी रंतापाटी का बनाया। इन सब के बीच ललन सिंग का क्या होगा जनतादल युनाइटेड के अध्यक्ष के रूप में उन्होंने मोधी सरकार और बीजेपी पर कितना हमला बोला ललन सिंग जरूर हस रहे होंगे क्योंकि राजनीती में जो लंबे समय तक सत्ता में रहते हैं वो रोना भूल जाते हैं उनके भीतर की करुणा समाप्त हो जाती है अब ललन सिंग की प्रेस कॉंफरेंस का इंतजार कीजिए देखिये वे किस तरह से पल्टी मारते हैं और गठबंदन का स्वागत करते हैं अब कैसे बीजेपी की तारीफ करते नजर आएंगे ललन सिंग अपने पुराने वीडियो को डिलिट करने में लगे होंगे मगर ये कोशिश बेकार होगी मुझे लगता है कि वे भी मस्त होंगे जब मोदी नितिश को गले लगा सकते हैं तो ललन सिंग मोदी से गले क्यों नहीं मिल सकते जिस जीतनराम माझी का अपमान नितिश कुमार ने विधान सभा में कर दिया अभधर शब्दों से उन्होंने जट से समर्थन दे दिया विधान सभा में तब नितीश कुमार ने अपना आपा खो दिया था जीतन राम मांजी ने बाद में कहा कि वे नितीश कुमार के खिलाब शिकायत करेंगे और मांग करेंगे कि बिहार में राष्टपति शासन लागू हो अब उन्हें सरकार उनकी बनवा रहे हैं आज वही मांजी नितीश के साथी हो गए इस मौके पर हम नवंबर 2023 की विधान सभा कारवाई का ये अंश दिखाना चाहते हैं ये जो विभिन सैक्षिनिक संस्थाओं में आरक्षन की बात की जाती है आरक्षन आप बढ़ा दिये साई ध्यांदिक रूप में आपकोण नहीं चाहे का क्यों पढ़े लेकिन hesitate पर क्या है इसके वारे में भी कोई में कहनी जो डवलब करना चाहिए जो सरकार आज तक में जो नहीं किया है तो इससे कोई फाइदा नहीं होने वाला है इसलिए महो दे मैं कहना चाहता हूँ कि यह रहे हैं हमको बात नहीं समझ भारा है इनको कुछ आइडिया है यह तो मेरी गलती है कि साथनी को हमने बना दिया था मुख्यमंत्री यह कोई सेंस नहीं है इसको आई सहीं बोलते रहता है कोई मतलब नहीं है अरे क्या मुख्यमंत्री था यह तो मेरी मुख्यमंत्री बन 2014-2024 के बीच नरिंद्र मोदी की पकड़ हर तरफ बढ़ी है उनका प्रभाव भी बढ़ा है मगर बिहार में वे यूपी नहीं बना सके उन्हें कोई सफलता नहीं मिली बिहार में अपने दम पर राजनिती करने और अपनी लकीर खींचने का अभी तक बीजेपी साहस नहीं दिखा सकी है केरल और बंगाल के साथ-साथ उन्हें बिहार किया सफलता चुपती होगी नितिश कुमार ने नरिंद्र मोदी का मिथक तोड़ दिया है यह साबित कर दिया है कि प्रधान मंत्री बिहार को लेकर घबराये रहते हैं 400 सीटे जीत लेने का दंभ गोदी मीडिया के जरिये जाहिर किया जा रहा है अब वही गोदी मीडिया लिख रहा है एक-एक सीट जीतनी है इसलिए नितिश कुमार जरूरी है जो दिख रहा है वो यह कि बिहार की राजनिती में तेजस्वी यादव तेजी से प्रासंगिक होते जा रहे हैं वे खटक रहे हैं जैसे उनके पिता को केस मुकदमों से घेर लिया गया उसी तरह तेजस्वी को भी घेर लिया जाएगा 2020 के चुनाओं में तेजस्वी ने 10 लाक नौक्रियां देने के वादे पर चुनाओं लड़ा यह इतना बड़ा मुद्धा बन गया कि नितीश कुमार सवाल करने लगे पैसा क्या जेल से आएगा, रिसोर्स कहां से आएगा मगर जब जनता के बीच यह मुद्धा लोग प्रिया हुआ तब नितीश से लेकर बीजेपी सभी नौक्रियां देने का वादा करने लग गई गोदी मीडिया नौक्रियों के वादे से बुखला गया तेजस्वी आक्रमक होते जा रहे थे, नतीजा यह हुआ कि बीजेपी भी दबाव में आई और 19 लाक नौक्रिया देने का वादा करने लगी पहली बार बिहार की राजनिती में सरकारी भरती की परिक्षा चुनावी मुद्धे के रूप में हावी हो गई तेजस्वी की पार्टी भले बहुमत नहीं पा सकी, मगर उस चुनाव में सबसे बड़े दल के रूप में उभर गई राजत को 89 सीटें, बीजेपी को 78 और जदियू को केवल 45 सीटें आई नितीश के साथ गठबंदन बनते ही 2 लाग से अधिक नौजवानों को नियुक्ती पत्र बाटने का काम महा गठबंदन की सरकार ने कर दिखाया इसका श्रे नितीश कुमार को भी जाएगा, मगर तेजस्वी का दबाव नहीं होता, तो क्या इतनी भरतियां होती बिहार में जिस तरह से भरतियां हो रही थी, वो अगर जारी रहती तो दूसरे प्रदेशों के मुद्दे भी बदल जाते, नौजवानों को नौक्रियां मिलती जब गांधी मैदान के खुली सभा में नौजवानों को बुलाकर नियुक्ती पत्र बाटे जा रहे थे, तब गोधी मीडिया ने इस खबर को अंदेखा किया था, इसलिए कि श्रे नितिश कुमार को ना मिल जाए, तेजस्वी यादव को ना मिल जाए, दोनों के साथ आने से भले सौ दिक्कते हों, मगर साथ आने से बिहार के दो लाक से अधिक नौजवानों को नौकरियां मिली हैं, इस से किसी को दिक्कत तो हो रही थी, आप समझ सकते हैं, सरकार बनाने के बाद तेजस्वी दस लाक नौकरियां देने का वादा करने लगे, नितिश कुमार बी से नौकरी देगा, तो हमने आपको पता होगा, कि हमारी जो सरकार बनी थी, इनके नेत्युत में वो 9 अगस्त 2022 में बनी थी, और 15 अगस्त को मुख्यमंत्री जी ने ऐलान किया था, यह किसका विजिन था, यह किसकी सोच थी, तो जो मुख्यमंत्री कहता था कि यह संभव है नौकरी देना, उसको हमने एक हफ्ते के अंदर जो है, उनसे बुलवाने का काम किया, जो कहता था संभव है, सिक्षा विवाक किसका था, रास्टी जनतादल के पास था, हमारे मंत्रियों ने लगतार जो है, नौकरिया देने का काम किया, और यह सत्रा महीने में जो काम है, जो आज तक पूरे देश में ने हुआ है, और यह भाज़पा और नितीज्जी की तो सरकार गतारता साल भी रहें, तो सत्रा साल बनां सत्रा महीने, जो काम हुआ, एक विभाग में लिड रिकॉर्ड perform बनाने का काम किया, एक विभाग में एक डिन जो है सत्तर दिनों न अंदर जो है दो लाग से भी उपर जो है हम लोगों ने निक्तियां पत्र वितरन करने का काम किया यह तिहासिक काम में किसी भी राज में नहीं हुआ और अब तक हम लोगों के सरकार ने लगभग जो है जो गवर्णन ने भी जो स्पीच दिया अभी 26 जनवरी को तो सारे तीन इन से करवाया जिनका कोई विजन नहीं था जो थक गए थे थके वे मुकमंत्री थे उनको हम लोगों ने इतना काम करवाया तो इतना काम तो हुआ ही है सारा जब नितीश कुमार जी हमारे साथ होते थे मंच से हम लोग बाते करते थे तो क्या-क्या नहीं बोलते थे कितना क यह काम हुआ आज तक कभी निवक्ति पत्र किसी सरकारों बिहार सरकार नितिश कुमार जी को माटते विए लेखे थे क्या हम आज नम बटबाना शुरू किये उसके बाद नम भारतर कार मातना शुरू किया यह सब भूलता है कोई सतर दिनों में दो लाक नौकरियां देना एक रेकॉर्ड तो है तेजस्वी जाती की गनना को लेकर आक्रमक थे आरक्षन की सीमा भी बढ़ाई गई यह तेजस्वी की मौजूदगी ही थी कि बिहार सरकार ने जाती की गनना का काम पूरा किया आरक्षन की सीमा बढ़ा दी यही काम मोदी सरकार ने किया होता तो गोदी मीडिया गाओं गाओं में पहुँचा देता हो सकता है कि मैं गलत हूँ लेकिन मेरा अपना अनुभाव यही कहता है कि जिन दो लाख लोगों को नौजवानों को तेजस्वी यादव के गठबंदन में आने के बाद नौकरियां मिली हैं उनमें से जादातर कभी तेजस्वी का नाम नहीं लेंगे अगर इनके ही बीच तेजस्वी यादव मतदान करा लें तुन्हें असलियत दिख जाएगी यही बिहार की राजनिती की सचाई है इसके बाद भी तेजस्वी नौकरी देने के मुद्दे पर अड़े रहे तब भी जब जान रहे थे कि नौकरी लेने के बाद युवाओं क वोट नहीं मिलेगा ऐसा मेरा मानना है मगर तब भी सरकारी भरतियों के दर्वाजे खोलने में तेजस्वी यादव की भी भूमिकार रही है इसका उने अफसोस नहीं होना चाहिए सवाल है कि 2020 के बिहार विदान सभाद चुनाओं में बीजेपी ने 19 लाक नौकरियां देन अपने एक पुराने वीडियो में बिहार की हालत के बारे में बताया था जाती की गरना के साथ साथ अन्य रिजल्ड के बारे में बताया था यह हम पुराना अन्श सुना रहे हैं यहां की आबादी का 34.13 प्रतिशत हिस्सा महिने में 6,000 रुपे से भी कम कमाता है लेकिन जब आप इस आकड़े में 20,000 तक कमाने वालों को जोड़ देंगे तो 47.67 प्रतिशत आबादी बहुत मामुली कमाई पर जी रही है हार तोड मेहनत करने वाला बिहार कितना कम कमाता है उसके सचाई बस अभी जाकर आधिकारिक हुई है बिहार को आप किसी भी कोने से देखिए स्कॉर्पियो, बोलेरो, शॉपिंग मॉल, फ्लाई ओवर के बीच से निकलती हुई इसकी गरीबी सामने आ जाती है बिहार में 50,000 से अधिक कमाने वाले 4 प्रतिशत से भी कम लोग हैं ओवी सी में 33 प्रतिशत परिवार गरीब हैं सामाने वर्ग में 25 प्रतिशत अती पिछड़े वर्ग में 33.6 परिवार गरीब हैं और अनुसुचित जाती और जनजाती में सबसे अधिक 42-42 परिवार यह उस बिहार की सच्चाई है जो 20 साल से विकास विकास कर रहा है कई बार विकास से जादा विकास का नारा चल पड़ता है जिसके शोर में हम बाकी चीजें नहीं देख पाते गनीमत है कि बिहार सरकार और दो दशक से अधिक समय से सरकार चला रहे नितिश कुमार ने ही इस सर्वे को संपन कराया और सारज्वनिक कर दिया बिहार मूलता एक गरीब राज्य था एक गरीब राज्य है करपूरी ठाकुर को भारत रत्न मिल गया है और बीजेपी को बिहार में सत्ता का रत्न नितीश के नाराजगी को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है वे नाराज हैं इसलिए उनकी तरब से आ रही सभी दलीलें बिना किसी काट पीट के स्विकार की जा रही हैं जब वे बीजेपी को छोड़कर राज़त के साथ गए थे तब क्या किसी ने कहा था बीजेपी अहंकारी हो गई है सहयोगियों को जगह नहीं देती नितीश का सम्मान करना चाहिए था बीजेपी को अपना तरीका बदलना चाहिए था तेजस्वी दो बार उपमुखिमंत्री बन चुके हैं उनकी राजनिती का सफर आज के बिहार में लंबा हो गया है करपूरी ठाकुर की जन्म शताबदी पर उन्होंने अपनी जाती अपने समर्थकों से कहा कि कमजोर तबकों के घरों में जाया कीजिए उनके दुखदर्द को समझा कीजिए बिहार के जातिवादी समाज में तेजस्वी हमेशा जातिवादी के रूप में देखे जाएंग और जो भी रहे चाहे शिक्षा हो बेड़ुजगारी हो चिकिच्चा का हो तरह तरह की समस्या जो असल मुद्द्ध है उस पे चर्चा हो और उसका जो है निदान हम लोग करें यह होना चाहिए लेकिन कुछ लोग धर्म की राजदिती करना चाहते हैं कहते हैं तो लोग है कि फनला हम जाती वादी नहीं है हम जाती की राजदिती नहीं करते लेकिन सब कुछ करते हैं वो तो सब दिखता है तो हम तो कहना नहीं चाहते इसने तो विशेय अलग हो जाएगा आज खुशी मनाने का दिन है कि आज हम लोगों की जीत हुई है और बीजेपी को कितना इन लोगों का अंदर अंदर लहार रहोगा कि कर्पूरी जी को देना पर रहा ही तो वही लोग बुझा रहोगा तो आप समझे कितनी बड़ी जीत हुई तो कि खुशी हम लोग मनाने का काम करें और हमें खुशी है कि आप लोगों का साथ हमेशा रहता है आप लोगों का आशिरवात मिलता है चाहे कुछ भी हो जाता है आप लोग लालूगी का साथ ने छोड़ तो इसके लिए आप सब लोगों को हम परणाम करते हैं हाँ जोड़ करके कि आप लोगे के बतौलत इतनी बड़ी ताकत मिली है और हम यहीं उमीद करते हैं कि यह ताकत जो है आप लोग इसी इसाब से आग आप लोगों के बीच आए है और यह भी आप लोगों के समख साप लोगों से बात करेंगे लेकिन इनको आश्वासन दे दिजिए पूरी मजबूती के साथ लोग सवा का चुनाँ 2024 का हम लोग लड़ेगे लड़ियागा कि नहीं लड़ियागा एक दम मजबूती के साथ बहुत तरह का लोग ध्यान भटकाने का कोशिश करेगा यह करेगा और आप तो जान ही ना रहे भाई अब अब हम तो पहले से बोलते रहे हैं कि हम लोग चाहे कुछ हो जाए लालू जी नहीं जुके भाजपा क्या आगे तो तेजश्वी भी नहीं जुकेगा यह एडी और सी बियाए को लगाएंगे लेकिन बिचलित नहीं होना है आप सब लोग लालू यादव हैं आप सब लोग तेजश्वी यादव हैं कोई घमराली की जरात नहीं मजभूती के साथ एक रहिए और मेरा एक बात जरूर वालिएगा कि छोटों के यहां जाईए गरीबों के घर जाईए उनके साथ दोस्ति कीजिए उनके दुख और सुक्त का भागिदार बनिये यह वचल दीजेगा की ने दीजेगा दोनों हाथ उपर करके बताइए वचल दीजो यह की ने दीजिएगा अगर बीजेपी वाला भाटपा वाला अगर दंगा फसाद कराने का प्रयास करेगा तो राष्ट्य जंता दल का सिपाई मजबूती के साथ उसकी रक्षा करने का काम करना यह संक्रत लेकर के आप सब लोगों को जाना है आप बिहार की चिंता मत कीजिए निश्चिंत रहिए वहां आप किसी को मर्सेडीज मुफ्त में दे देंगे तो भी उसे बेच देगा और बोलेरो और स्कॉर्पियो खरिद लाएगा बिहार की राजनिती में सिध्धान बदल सकते हैं मगर स्कॉर्पियो और बोलेरो की चाह नहीं बदल सकते निश्च जानते हैं राजनिती का यस्वार जहां आकानशाएं स्कॉर्पियों पर चलने के लिए बेताब हैं वहां सिध्धान और विचारधारा की बात बेमानी हैं बिहार में जैश्री राम का नारा लगाने वाले पल्टू राम के साथ जा चुके हैं निश्च कुमार को आप कुछ भी कहें कोई फर्क नहीं पड़ता उसी तरह से नरिंद्र मोदी को कुछ भी कहें उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता और इन दोनों को वोट देने वाले समाज को कोई फर्क नहीं पड़ता इसका मतलब है भारत में कोई काल चक्र नहीं घूमा है बलकि काल का चक्र उसी कीचड में अभी तक धसा हुआ है क्या कमाल है राम भी आए हैं पल्टू राम भी आए हैं स्वागत कीजे नमस्कार मैं रविश कुमार